Hello friends, how are you? Surendra study solution में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी नाइन्थ क्लास चैप्टर सिक्स जनसंख्या। तो जनसंख्या के बारे में जानकारी प्राप्त करते हुए हम देखें, क्या आप मानव रहित विश्व की कल्पना कर सकते हैं? संसाधनों का उपयोग एवं सामाजिक तथा सांस्कृतिक वातावरण का निर्माण कौन करता है? समाज एवं अर्थव्यवस्था के विकास में मानव का महत्वपूर्ण योगदान है। मानव संसाधनों का निर्माण एवं उपयोग तो करते ही हैं, वे स्वयं भी विभिन्न गुणों वाले संसाधन होते हैं। कोयला तब तक चट्टान का एक टुकड़ा था जब तक कि मानव ने उसे प्राप्त करके करने के बाद एक तकनीकी का आविष्कार करके उसे एक संसाधन नहीं बनाया। तो कहने का तात्पर्य ये है कि मानव ने ही तो एक कोयले को आज हमारे लिए जो एक संसाधन के रूप में पेश किया है, वो किसने किया है? मानव ने किया है। अगर मानव नहीं होगा इस पृथ्वी पे तो आप एहसास कर सकते हैं कि पृथ्वी कैसी होगी। तो प्राकृतिक घटनाएं जैसे बाढ़, सुनामी जब किसी भी घनी आबादी वाले गांव या शहर को प्रभावित करते हैं तभी तो वो आपदा बनते हैं। मानव पृथ्वी के संसाधनों का उत्पादन एवं उपभोग करता है, इसलिए यह जानना आवश्यक है कि एक देश में कितने लोग निवास करते हैं, वे कहाँ और कैसे रहते हैं। भाई जैसे घर परिवार को चलाने के लिए हम देखते हैं हमारे घर में कितने सदस्य हैं, ताकि खाना बनाना है किस तरीके से बनाना है, एक सदस्य बाहर गया हुआ है, तो वो सारी चीज़ें देखते हैं। तो ठीक ऐसे ही ये पृथ्वी भी एक परिवार है, उस पृथ्वी पे कितने लोग रहते हैं, क्या उनके संसाधनों का जो वितरण है सही हो पाएगा, क्या सभी को सारी सुख सुविधाएं मिल पाएंगी। तो इसीलिए किसी भी एक देश, एक शहर, एक गांव, एक घर से लेके आप वापस पूरी पृथ्वी तक चले जाओ तो ऐसे मानव का उनका उत्पादन उपभोग करने का जो तरीका है वो कैसे पता चलेगा, जब उनकी हमें जनगणना कर लेंगे, उनकी संख्या ज्ञात कर लेंगे। तो जनसंख्या, सबसे पहले हम जनसंख्या से संबंधित तीन प्रमुख प्रश्नों पर विचार करेंगे। पहला करेंगे भाई जनसंख्या का आकार और वितरण, लोगों की संख्या कितनी है तथा वे कहाँ निवास करते हैं। भाई किसी इलाके में आप देखेंगे जनसंख्या बहुत ज़्यादा होगी, किसी इलाके में बहुत कम होगी। जनसंख्या, फिर बात करेंगे जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन की प्रक्रिया। भाई जनसंख्या घटती भी है, बढ़ भी रही है, कहीं घट जाती है, कहीं बढ़ जाती है, वो सारे क्या कारण है। समय के साथ साथ जनसंख्या में वृद्धि एवं इसमें परिवर्तन कैसे हुआ है। फिर बात करेंगे जनसंख्या के गुण या विशेषताएं कि भाई उनकी उम्र, लिंग अनुपात, साक्षरता दर, व्यावसायिक संरचना तथा स्वास्थ्य की आस्था क्या है। मतलब उस इलाके के लोग जो हैं वहाँ पर महिलाएं ज़्यादा हैं तो क्यों हैं, पुरुष कम है तो क्या कारण है, या शिक्षित लोग ज़्यादा हैं, कहीं महिलाएं ज़्यादा शिक्षित हैं, तो ये सारी चीज़ें जानेंगे हम। तो यहाँ ये तीन चीज़ें अच्छे तरीके से समझेंगे। आइए बात करते हैं, इस जनसंख्या को काउंट करने के लिए हमें जनगणना की आवश्यकता पड़ती है। जनगणना, ठीक है। तो सबसे पहले जनगणना जो हम देखते हैं कैसे हुई थी। एक निश्चित समय अंतराल में जनसंख्या के आधार आधिकारिक गणना जनगणना कहलाती है। भारत में सबसे पहले अठारह सौ बहत्तर में जनगणना की गई थी, जो लॉर्ड मेयो के समय में की गई थी, और हालाँकि अठारह सौ इक्यासी में पहली बार एक संपूर्ण जनगणना की जा सकी। मतलब पहले तो अठारह सौ बहत्तर में प्रथम, यहाँ याद रख लेंगे बच्चे, पेपर में याद आता है, पेपर में पूछ लेता है भाई, जैसे सर्वप्रथम में मैं है, प्रथम में मैं, तो लॉर्ड में मैं, फिर दूसरी आएगा भी इक्यासी में, दूसरी में री रहेगा तो लॉर्ड रिपन आएगा दूसरी में, ठीक है, वो याद रख लेंगे, ठीक है। पहली में प्रथम में मैं, दूसरी री में री रिपन, तो दूसरी जनगणना किसने कराई थी? रिपन ने कराई थी उन्नीस सौ इक्यासी में, और ये भारत की संपूर्ण जनगणना पहली बार थी, और इसके बाद दस की जनगणना शुरू हो गई, ठीक है। और उन्नीस सौ उनचास में भारत की पहली जनगणना थी, जो स्वतंत्र भारत की जनगणना थी, और जो महारजिस्ट्रार एवं जनगणना आयुक्त द्वारा की जाने लगी, ठीक है। और अब 2021 में जनगणना जो होगी वो सोलहवीं भारत की और स्वतंत्र भारत की आठवीं जनगणना होगी, और इसका थीम जन भागीदारी एवं जन कल्याण होगा, ठीक है। तो ये जनगणना होती है, जनगणना करना अनिवार्य है, आप समझ गए हैं। जैसे एक परिवार की जनगणना कर लेते हैं हम, ठीक है ना, कि भाई जन लोग कितने हैं, आज एक बंदा बाहर गया हुआ है, तो ये सारा क्या है, परिवार को चलाने के लिए जनगणना जरूरी है, तो देश को चलाने के लिए भी जनगणना अनिवार्य है। अब जनसंख्या का आकार एवं वितरण देखते हैं। भारत की जनसंख्या का आकार एवं संख्या के आधार पर वितरण। मार्च 2001 तक भारत की जनसंख्या दस हजार दो सौ अस्सी लाख थी, जो कि विश्व की कुल जनसंख्या का सोलह पॉइंट सत्रह प्रतिशत थी। ये दस पॉइंट दो करोड़ जो लोग भारत के बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर विश्व के स्थलीय भूभाग पर रहते थे। तो यहाँ देख रहे हैं आप 2001 के अनुसार है ये कि भाई पूरी पृथ्वी पर जो लोग रहते हैं उसका सोलह पॉइंट सात, अब सत्रह पॉइंट सात हो गया है, एक परसेंट बढ़ गया है 2011 में, ठीक है। तो पूरे विश्व में से हमारे पास लोग कितने रहते हैं, अगर पूरी पृथ्वी पे सौ लोग रहते हैं तो उसमें से सत्रह लोग, सत्रह पॉइंट सात हैं अभी, तो कहाँ रहते हैं, भारत में रहते हैं। फिर बात करते हैं एरिया की। हमारे पास एरिया जो है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है, स्क्वायर है, ठीक है। तो अगर पूरी सौ एकड़ ज़मीन है पृथ्वी पे तो उसमें से केवल हमें दो पॉइंट चार एकड़ ही मिली हुई है, तो हमें Population ज़्यादा मिली हुई है, एरिया कम मिला हुआ, इसलिए जनसंख्या घनत्व तो हमारे यहाँ ज़्यादा होगा, और जो कितना है वो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। फिर बात करते हैं भारत के आबादी वाले पाँच राज्य कौन कौन से हैं जिनमें सबसे ज़्यादा आबादी मिलेगी। सबसे ज़्यादा आबादी मिलेगी आपको उत्तर प्रदेश में, फिर महाराष्ट्र में, बिहार में, पश्चिम बंगाल में, आंध्र प्रदेश में। तो ये पाँच ऐसे राज्य हैं जो पूरे भारत की आधी जनसंख्या को अपने पास रखते हैं। तो जो उत्तर प्रदेश में पहले जनसंख्या थी सोलह पॉइंट सोलह दो हज़ार एक के अनुसार, लेकिन अब 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है और जो सोलह पॉइंट पचास प्रतिशत है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या आप जानते हैं कि बांग्लादेश तथा जापान का जनसंख्या घनत्व भारत से अधिक है? बांग्लादेश एवं जनसंख्या जो भारत, बांग्लादेश और जनसंख्या का घनत्व ज्ञात कीजिए। भारत का तीन सौ बयासी है भाई, भारत का कितना है? तीन सौ बयासी, मतलब एक किलोमीटर क्षेत्रफल में कितने लोग रहते हैं? तो भारत में एक किलोमीटर क्षेत्रफल में तीन सौ बयासी रहते हैं। ऑस्ट्रेलिया में बहुत कम है भाई, तीन रहते हैं, मतलब इतने ही एरिया में, एक किलोमीटर स्क्वायर एरिया में ऑस्ट्रेलिया में सिर्फ तीन व्यक्ति रहते हैं।
अब यहाँ देखेंगे कुछ राज्य देख रहे हैं आप, जहाँ जहाँ ये डार्क कलर नज़र आ रहा है वहाँ 500 से ऊपर जनसंख्या घनत्व मिलेगा आपको। देखो यहाँ केरल में जनसंख्या घनत्व ज़्यादा मिलेगा, फिर उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल। अभी सबसे ज़्यादा किसमें हो गया है, 2001 के अनुसार जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व था वो था आपका 904 था पश्चिम बंगाल में, ठीक है, और सबसे कम था अरुणाचल प्रदेश में सत्रह, सॉरी तेरह। अब 2011 में क्या हो गया है, 2011 में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है बिहार का 1102, ठीक है, और सबसे कम है अरुणाचल प्रदेश का, जहां अरुणाचल प्रदेश में पहले तेरह होता था अब कितना हो गया है, सत्रह हो गया है, ठीक है। तो ये जनसंख्या घनत्व देखा। फिर बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी के दशक के तक जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर नियमित रूप से बढ़ रही है। यहाँ देख रहे हैं दस की वृद्धि दर नियमित रूप से बढ़ रही है, थोड़ा यहाँ आके फिर डिक्लाइन होना शुरू हो रही है। 2001 से 11 के बीच भारत की जनसंख्या में सत्रह पॉइंट पैंसठ प्रतिशत वृद्धि हुई है भाई। 2001 से अब जो 11 किया है ना, दशक बना है, 11 से एक से दस, ग्यारह का दशक बना है, इसमें जनसंख्या वृद्धि दर हमारी सत्रह पॉइंट पैंसठ रही है, ठीक है। और भारत की जनसंख्या में सबसे अधिक वृद्धि उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के बीच में हुई थी, जो चौबीस पॉइंट आठ प्रतिशत हुई थी, ठीक है। तो इसके बाद फिर बात करते हैं जनसंख्या वृद्धि परिवर्तन की प्रक्रिया। भाई जनसंख्या को प्रभावित करने की तीन प्रमुख प्रतिक्रियाएं हैं। एक है जन्म दर, बच्चे ज़्यादा जन्म ले लें। दूसरा मृत्यु दर, लोग ज़्यादा मर जाएं, और फिर है प्रवास। तो इन तीनों चीज़ों से बच्चे जन्म ज़्यादा ले रहे हैं या कम ले रहे हैं, ये भी प्रभावित करता है। लोग ज़्यादा मर रहे हैं या नहीं मर रहे हैं, ये भी जनसंख्या को प्रभावित करता है। और प्रवास, लोग काम काज के लिए कुछ दूसरे देश में चले जाते हैं या दूसरे राज्य में चले जाते हैं, तो इस तरीके से जनसंख्या प्रभावित होती है एक इलाके की। एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है उसे जन्म दर कहते हैं। और यह वृद्धि का एक प्रमुख घटक है, क्योंकि भारत में हमेशा जन्म दर मृत्यु दर से अधिक रहा है। एक पॉइंट नोट कर लेंगे, भारत में हमेशा जन्म दर मृत्यु दर से अधिक रहा है। एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों के मरने की संख्या को मृत्यु दर कहा जाता है। मृत्यु दर में तेज गिरावट भारत की जनसंख्या में वृद्धि दर का मुख्य कारण है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है जनसंख्या वृद्धि का तीसरा घटक है प्रवास। लोगों का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चलने चले जाने को प्रवास कहते हैं। प्रवास आंतरिक देश के भीतर भी हो सकता है, अंतर्राष्ट्रीय देशों के बीच में भी हो सकता है। जैसे अमेरिका चले गए, कनाडा चले गए, तो वो अंतर्राष्ट्रीय हो गया। जैसे हरियाणा से बिहार, बिहार से हरियाणा, तो ये क्या हो गया, ये राष्ट्रीय हो गया, आंतरिक हो गया। अब इसी तरीके से देखते हैं भारत में जो शहरों में जो जनसंख्या बढ़ी है, लोग पलायन करते हैं, गांव से शहर की ओर पलायन करते हैं, तो इस तरीके से अब शहरों में जो जनसंख्या हो चुकी है वो इकतीस पॉइंट चौदह प्रतिशत हो चुकी है। तो एक नंबर क्वेश्चन बन जाता है कि भारत देश में 2011 की जनगणना के अनुसार कितने लोग शहरों में रहते हैं, तो इकतीस पॉइंट चौदह प्रतिशत लोग शहरों में रहते हैं। फिर बात आती है आयु की संरचना। तो आयु, एज की संरचना ये बहुत महत्वपूर्ण है भाई। आइए देखते हैं, कि किसी देश में जनसंख्या की आयु संरचना वहाँ के विभिन्न आयु समूहों के लोगों की संख्या को बताता है। यह जनसंख्या की मूल विशेषता में से एक है। एक व्यक्ति की आयु उसकी इच्छा, खरीदारी, काम करने की क्षमता को पर्याप्त रूप से प्रभावित करती है। अब आपने देखा होगा भाई, कुछ लोग मार्केटिंग वाले एज भी फैक्टर को नोट करते हैं, किस इलाके में किस तरीके के लोग ज़्यादा हैं, किस एज के, जैसे स्कूल ओपन करना है आपने किसी एरिया में, अगर उस एरिया में बच्चे लोग ज़्यादा होंगे तो आप क्या देखेंगे भाई, एज, लोअर एज के बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, मतलब अभी यहाँ पे आने वाले टाइम में स्कूल ओपन करना बहुत अच्छे फ़ायदेमंद रहेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से अब किसी राष्ट्र की आबादी को सामान्य तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला वर्ग है भाई बच्चे पंद्रह वर्ष से कम आयु के, ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील नहीं होते हैं, इन तथा इनको भोजन, वस्त्र, स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध कराने की आवश्यकता होती है। दूसरा एज ग्रुप है वयस्क, पंद्रह से उनसठ वर्ष का, ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील है, जैविक रूप से प्रजननशील है। यह जनसंख्या कार्यशील वर्ग है। कार्यशील श्रम शक्ति, देश की श्रम शक्ति होते हैं भाई ये काम करने वाले। इसका मतलब जिस देश के पास ये एज ग्रुप होगा वो बहुत फायदा उठा पाएगा उससे। हाँ, बेरोजगारी भी ज़्यादा होगी, अगर उसको रोजगार दे देता है अच्छे तरीके से तो वो इकोनॉमी में, अर्थव्यवस्था में बहुत योगदान देगा। ठीक इसी तरीके से इसको बोलते हैं DemographicDividend, जनसंख्या का लाभांश। तो लाभ उठा लो भाई। कुछ वर्ष पहले ये चाइना में था DemographicDividend, तो चाइना ने तो खूब फायदा उठाया, लोगों को रोजगार दे दिया, तो लोगों ने काम करना शुरू कर दिया, उत्पादन बहुत ज़्यादा होने लग गया, जिसकी वजह से वहाँ के उत्पाद जो क्या है बहुत सस्ते मिलने लग गए। तो इंडिया भी कर सकता है, क्योंकि आप 2020-30 तक का डायग्राम देख सकते हैं, ये डायग्राम बनने वाला है 2030 तक भारत देश में। तो आप देखिएगा भारत देश में बूढ़े लोग तो बहुत कम मिलेंगे, बच्चे और जवान बहुत ज़्यादा मिलेंगे। अब ये देखो, ये जो एरिया है, ये जो बताता है, ये भारत देश में यूथ बहुत ज़्यादा बता रहा है। तो इसका मतलब अगर यूथ को हम स्किल कर देंगे, उसको कुछ काम धंधा सिखा देंगे, तो वो पैसे कमाने लायक बन जाएगा। तो इस तरीके से हम भारत देश को बहुत शक्तिशाली बना सकते हैं आर्थिक तौर पर ये सुविधाएँ देकर, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा DemographicDividend किसे कहते हैं, जनसंख्या लाभांश किसे कहा जाता है। फिर बात करते हैं वृद्ध, उनसठ वर्ष से अधिक आयु के जो लोग होते हैं, ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील या आवश्यक आवश्यक प्राप्त हो सकते हैं। ये स्वैच्छिक रूप से कार्य कर सकते हैं, लेकिन भर्ती प्रक्रिया के द्वारा इनकी नियुक्ति नहीं होती। हाँ भाई, कई बार आपने देखा होगा रिटायर्ड आदमी होने के बावजूद भी काम करता रहता है, ठीक है। जैसे गवर्नमेंट रिटायर्ड टीचर होता है, स्कूल में पढ़ा देता है, या फिर गवर्नमेंट जैसे आपने देखा होगा आर्मी में होता है, फिर उसको प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिल जाती है, ऐसे कर सकता है। लेकिन जो रिक्रूटमेंट होगा सही तरीके से वो नहीं ले पाएगा जो वो एक बार ले चुका है।
तो आश्रित शक्ति क्या होती है भाई? आश्रित आयु या आश्रित शक्ति होती है पंद्रह से कम और साठ से ऊपर के होते हैं, जिसको डेमोग्राफिक विंडो बोलते हैं। चाइना भी इससे गुजर रहा है, मतलब चाइना में बूढ़े लोग या बच्चे ज़्यादा मिल रहे हैं, मतलब यूथ बहुत कम हो गया है, क्योंकि वो यूथ जो क्या है बुढ़ापे में हो गया है। इसका मतलब ये हुआ भाई, अगर 2030 में हम तक हम उन लोगों से फ़ायदा नहीं उठा पाए इनसे, तो कुछ वर्षों के बाद ये बूढ़े भी होंगे और बूढ़ों की जनसंख्या हो जाएगी ज़्यादा, मतलब इंडिया में आश्रित शक्ति और ज़्यादा हो जाएगी। इसीलिए आश्रित शक्ति को सुख सुविधाएँ देने के लिए हमें अभी जो श्रम शक्ति है उससे काम ले लेना चाहिए। अब बात आती है लिंग अनुपात। लिंग अनुपात में देखा होगा एक हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या को लिंग अनुपात कहा जाता है। अब यहाँ देख रहे हैं अनेक वर्षों में लिंग अनुपात क्या चल रहा था, तो लिंग अनुपात घटता जा रहा है। ये घटने का कारण क्या रहा है? अभी 2011 में 940 हो गया है, ठीक है। तो 2001 में कितना था? 933 था। तो 2001 के मुकाबले 2011 में थोड़ा बढ़ोतरी हुआ है। और सबसे कम लिंग अनुपात जो मिलेगा आपको हरियाणा में, और सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात केरल में मिलेगा। तो ये कारण क्या है? फिर बात करते हैं साक्षरता दर की। साक्षरता किसी जनसंख्या को बहुत ही महत्वपूर्ण गुण है। स्पष्ट, केवल एक शिक्षित और जागरूक नागरिक ही बुद्धि मतापूर्वक निर्णय ले सकता है तथा शोध एवं विकास के कार्य कर सकता है। साक्षरता स्तर में कमी आर्थिक प्रगति में गंभीर बाधा है। तो देख लो भाई, अगर साक्षर नहीं होंगे तो आर्थिक तौर पर भी हम क्या हो जाएँगे, पीछे रह जाएँगे। तो साक्षर होने से हम आर्थिक तौर पर आत्मनिर्भर भी बन सकते हैं, ठीक है। तो 2001 की जनगणना के अनुसार व्यक्ति साक्षर वही होगा जो सात वर्ष से ऊपर का होगा और किसी भाषा को समझकर लिख पढ़ सकता है, उसे साक्षर की श्रेणी में रखा जाता है। तो भारत देश में साक्षरता दर जो आप देख सकते हैं कितने प्रतिशत था 2001 के मुकाबले। अब बात करते हैं राष्ट्रीय जनसंख्या नीति क्या होता है। तो राष्ट्रीय जनसंख्या नीति परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक व्यक्ति के स्वास्थ्य एवं कल्याण को सुधार को सुधारा जा सकता है तथा इस इस, इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम को प्रारंभ किया। परिवार कल्याण कार्यक्रम जिम्मेदार तथा सुनियोजित पितृत्व को बढ़ावा देने के लिए कार्यरत है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 कई वर्षों से नियोजित प्रयास का परिणाम है। तो भारत देश ने काफी प्रयास किए और बाद में क्या बनाया, जनसंख्या 2000 नीति बनाया। उसमें राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 क्या कहती है? राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2014 वर्ष से कम आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने, शिशु मृत्यु दर को प्रति 1000 से 30 से कम करने, व्यापक स्तर पर टीकारोधी बीमारियों से बच्चों को छुटकारा दिलाने, लड़कियों की शादी की उम्र को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करने तथा परिवार नियोजन को एक जन केंद्रित कार्यक्रम बनाने के लिए नीतिगत ढांचा प्रदान करती है। तो ये इस तरीके के आप देखेंगे बहुत सारे योगदान करती है राष्ट्रीय जनसंख्या नीति। जो जनसंख्या में आप देखते हैं, जनसंख्या में जो यूथ है उसको और बढ़ावा देने के लिए, उसकी आयु को बढ़ाने के लिए टीकाकरण की जो देखते हैं बच्चों को टीकाकरण करते हैं हम और बच्चों को पढ़ाते हैं ताकि ये देश की श्रम शक्ति को अच्छे तरीके से मेंटेन रखा जा सके, उसको अच्छे तरीके से बढ़िया बनाया जा सके। तो ये सारी कार्रवाई की जाती है।
किसी भी राष्ट्र के लिए वहाँ के लोग बहुमूल्य संसाधन होते हैं, जब ये भी बताया, ठीक है। एक शिक्षित तथा स्वस्थ जनसंख्या ही इसका का, कार्यक्षम शक्ति प्रदान करती है। अब देखो, कोई व्यक्ति शिक्षित होगा और फिर स्वस्थ होगा, है ना, शिक्षित भी होगा, स्वस्थ भी होगा, हेल्दी भी होगा, एजुकेटेड भी होगा, तो ही तो वो काम अच्छे से कर पाएगा। अब कई लोग देखे होंगे आपने न्यूज़ में देखा होगा, कुपोषण का शिकार होते हैं बच्चे, गरीब बच्चे होते हैं, खाना टाइम पे नहीं मिल पाता तो कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। अब वो बेचारा ना तो फिजिकल तरीके से फिट है, ना तो आर्मी में अपनी सेवाएं दे सकता है, ना किसी एजुकेशन सेक्टर में अपनी सेवाएं दे सकता है। अगर हम उस बच्चे को शिक्षित कर दें, स्वस्थ कर दें, तो क्या रहेगा? आप देखेंगे वो देश की क्या बनेगा, मैन पावर बनेगा। इसीलिए सरकार क्या करती है, मिड डे मील चलाया हुआ है स्कूल के अंदर, ठीक है ना, बच्चों को शिक्षित कर रही है। तो ये कारण है भारत देश सरकार द्वारा अपनी श्रम शक्ति को अच्छा बनाने के लिए। अभ्यास के क्वेश्चन कर लेते हैं हम। निम्नलिखित में से किसी क्षेत्र में प्रवास आबादी की संख्या, वितरण तथा संरचना में परिवर्तन लाता है। भाई क्या कारण होता है किसी एरिया की जनसंख्या का प्रवास घटता बढ़ता है? भाई प्रस्थान एवं आगमन दोनों क्षेत्र, मतलब कहीं से आते हैं जाते हैं, तो मान लो भारत से अमेरिका चले गए तो भारत की भी जनसंख्या क्या हुई, कम हो गई, और अमेरिका की बढ़ गई। अमेरिका से भारत आते हैं तो अमेरिका से, से कम हो गई, भारत से बढ़ गई। तो प्रस्थान आगमन दोनों क्षेत्र क्या करते हैं, जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करते हैं। तो दोनों जगह का प्रभावित करेंगे, ठीक है, आएगा तब भी और जाएगा तब भी। जनसंख्या में बच्चों को, बच्चों का एक बहुत बड़ा अनुपात निम्नलिखित में से किसका परिणाम है? तो जनसंख्या में बच्चों का एक बहुत बड़ा अनुपात भाई उच्च जन्म दर है, जब बच्चे बहुत ज़्यादा जन्म ले लेते हैं। फिर इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा एक जनसंख्या वृद्धि का परिणाम दर्शाता है? तो प्रत्येक वर्ष लोगों की संख्या में होने वाली वृद्धि निम्नलिखित में से कौन सा एक जनसंख्या वृद्धि का परिणाम दर्शाता है? तो प्रत्येक वर्ष लोगों की संख्या में होने वाली वृद्धि जो है, ठीक है। फिर इसके बाद 2001 की जनगणना के अनुसार एक साक्षर व्यक्ति किसे कहते हैं जिसकी उम्र सात वर्ष है तथा वह किसी भी भाषा को समझ के साथ पढ़ लिख सकता है, उसे हम साक्षर मानते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद। Thanks for watching this video. Have a nice day.